गर्मी आते ही महिलाओं को यूरीन इंफेक्शन की समस्या होने लगती है पुर्शो की तुलना में ये दिक्कत महिलाओं को जादा होती है जरा सी अंदेखी करने से ये इंफेक्शन ब्लैडर और किद्नी तक को नुकसान पहुँचा सकता है महिलाओं में उमर बढ़ने के साथ यूटी आई प्रॉब्लम को जादा देखा गया है जादा तर इकॉली बैक्टेरिया के कारण ये समस्या होती है महिलाओं में यूटी आई के कारण बैक्टेरिया का यूरीनरी ब्लैडर में प्रवेश कर जाना है जिससे मूत्र विसर्जन करते समय बहुत जादा जलन होती है गर्मियों में महिलाओं को UTI की दिकत जादा होती है इसका कारण होता है कम पानी पीना जिससे डिहाइडरेशन की समस्या बढ़ जाती है और ब्लैडर में इंफेक्शन होता है इस बिमारी के कोई भी लक्षन दिखने पर ततकाल जाँच या इलाज कराना चाहिए आए जानते हैं किन कारणों से होता है यूरीन इंफेक्शन कैफीन के इस्तिमाल से अतिधिक मात्रा में कैफीन का सेवन करने से भी UTI होने का खत्रा बना रहता है चाय और कॉफी में मौजूद कैफीन शरीर में प्रवेश करने के बाद प्यास को खत्म करते हैं और इस वज़े से हम पानी का परियाप्ट सेवन नहीं कर पाते जिससे डिहाइड्रेशन होता है और आप आसानी से UTI की चपेट में आ सकते हैं कोल रिंग केफ सेवन से कोल रिंग एक कार्बरनेटर ड्रिंग है इसे पीने से मूतर शारिय बनता है और जलन कम होती है लेकिन ये डिहाइड्रेशन की समस्या को कम नहीं करता इसका जादा सेवन हानी कारक हो सकता है बर नाम सरूप UTI होने का खत्रा जाता रहता है कैसे पाएं यूरीन इंपेक्शन से चुटकारा यूरीन इंपेक्शन से बचाओ के लिए हमेशा स्वच्छ सौचाले का ही इस्तमाल करें घर के बातरूम को साफ रखें और पब्लिक ट्वालेट का इस्तमाल ना के बराबर करें शरीर को डिहाइड्रेट होने से बचाएं अगर समस्या जादा बढ़ गई है तो तुरंद चिकिस्सक को दिखाएं अमरुजाला.डॉट कॉम